नमस्कार, मैं हूं संदीप और मैं आप सभी का अपने YouTube channel Sj Empire Tech में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम BANKNIFTY की फुल एनालिसिस करेंगे और कल के दिन BANKNIFTY में क्या हो सकता है ये देखने की कोशिश करेंगे। कल हम BANKNIFTY में किस तरह से ट्रेड करने वाले हैं, अगर आपको ये समझ के लेना है तो वीडियो को एंड तक देखना मत भूलिए। चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। कल के दिन एक्सपायरी है, एक बार सीख गए कि मार्केट किस साइड जाने वाला है तो आपको ट्रेड लेना सिंपल हो जाएगा। कहाँ पे सपोर्ट है, कहाँ पे रेसिस्टेंस है, ट्रेंड लाइन कैसे ड्रॉ करते हैं, मार्केट में कहाँ से सेलिंग आ सकती है, वॉल्यूम कितना है, हर एक बात अच्छी तरह से सीख लो, क्योंकि कल के एक्सपायरी में ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट निकाल सको। आप चेक करेंगे तो आपको समझ में आएगा 38,000 की लेवल को मार्केट ने 2 तारीख से 1 2 3 बार हिट करके मार्केट वहाँ से रिटर्न आ चुका है। सपोर्ट की बात करेंगे तो 37,000 को 1 और 2 बार टेस्ट कर चुका है। BANKNIFTY 3 दिन से एक ही जोन में ट्रेड हो रहा है। BANKNIFTY ने कल के दिन 38,000 का लेवल ब्रेक भी किया था, लेकिन मार्केट ऊपर के साइड सस्टेन नहीं हो पाया और वहाँ से मार्केट रिटर्न हो गया। वहाँ पे बहुत सारे लोग ट्रैप भी हो गए रहेंगे। आप जब भी ऐसे ट्रैक में फंस जाते हो तो आप आपका स्मॉल प्रॉफिट या जो लॉस हो रहा है वो बुक करके वहाँ से आप अपना पोजीशन क्लोज कर सकते हो। अगर आप यहाँ पे चेक करेंगे तो आपको समझ में आएगा BANKNIFTY अभी भी 500 पॉइंट के जोन में ट्रेड हो रहा है, ऊपर जा रहा है और वहाँ से नीचे आ रहा है। आज का क्लोजिंग भी BANKNIFTY ने इसी जोन के अंदर दे दिया है। यहाँ से दो बातें हो सकती है, यहाँ से BANKNIFTY ब्रेकआउट देख सकता है या तो रेसिस्टेंस लेके रिटर्न नीचे आ सकता है। कल आपको दोनों बातों के लिए रेडी रहना है। अगर ब्रेकआउट मिलता है तो आप BANKNIFTY में बाय कर सकते हो, लेकिन उससे पहले 38,000 के ऊपर कैंडल क्लोज होना चाहिए। ये पहला कंफर्मेशन हो जाएगा। और दूसरा कंफर्मेशन यहाँ पे है कि अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट मिलना चाहिए, तभी आप बाइंग कर सकते हो। अगर मान लो कल के दिन मार्केट गैप अप ओपन हो जाता है तो वेट करें, पहले मार्केट को समझ ले कि मार्केट गैप अप ओपन होने के बाद मार्केट 38,000 के ऊपर सस्टेन होता है या नहीं, क्योंकि मार्केट 38,000 को 3 बार हिट करके मार्केट इसके पहले रिटर्न आ चुका है। अगर मार्केट सस्टेन नहीं होता है तो BANKNIFTY में आपको एक शार्प फॉल देखने के लिए मिल सकता है। और अगर कल BANKNIFTY 38,000 के ऊपर सस्टेन हो जाता है तो ऊपर BANKNIFTY 38,370 तक जा सकता है।
अभी हम बात करेंगे सबसे इंटरेस्टिंग पॉइंट की, नो ट्रेडिंग जोन की। यहाँ पे आपको दो ट्रेडिंग लाइन देखने के लिए मिल रहे होंगी। यहाँ पे आपको दिख रहा है कि दो दिन से मार्केट 37,700 से 38,000 के बीच चल रहा है और 38,000 के पास आकर क्लोज हो रहा है। अगर आपको ट्रेडिंग करनी है तो जोन के बाहर निकलने के बाद आप ट्रेड कर सकते हो, क्योंकि जोन में अगर मार्केट मूव होता रहा तो आपका स्टॉप लॉस हिट होने के चांसेस बढ़ सकते हैं। और BANKNIFTY जैसे ही ये जोन से बाहर निकलेगा ऊपर या नीचे तो आपको एक शार्प मूवमेंट देखने के लिए मिल सकती है। यहाँ पे हम कोई भी बाइंग या सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं दे रहे, ये जस्ट एजुकेशन पर्पस से एनालिसिस वीडियो है। ट्रेड लेने से पहले आपको अपनी खुद की रिसर्च करनी है, उसके बाद आपको ट्रेड लेनी है, क्योंकि जो प्रॉफिट होगा या लॉस होगा वो आपका होने वाला है। अगर आपको कल के दिन बाइंग करनी है तो आप 38,000 के ऊपर बाय कर सकते हो, और या आपको सेलिंग करनी है तो आप 37,000 के नीचे कर सकते हो। दोस्तों आज के वीडियो को मैं यहीं पे क्लोज करता हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आया रहेगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना मत भूलिए। मिलते हैं नए आइडिया और अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।